सुखे हुए खजूर को छूहारा खहते हैं, ये तासीर में गरम होती है, इसलिए लोग इसे सर्दी के मौसम में ज्यादा खाते हैं छूहारा खुश्क और मीठा पल होता है जो हमें स्ट्रॉंग और हेल्दी बनाने में मदद करता है तो चलिए जानते हैं इसके फायदों के बारे में एक ग्लास दूद में पांच चुहारे, पांच काली मिर्च और एक इलाइची के दाने को मिलाए और उसे उबाल ले रात को सोने से पहले इस दूद में एक चमच गी मिला कर पिये इससे सर्दी जुकाम की समस्या से जल्दी निजाद मिलेगी साथ ही ये साइनस के पेशिंस के लिए भी बहुत लाबधायक होता है रोजाना, सुबर, शाम, तीन चुहारे दूद में उबाल कर खाएं इससे बवासीर की शिकायत दूर हो जाती है साथ ही शरीर में बलड सर्कुलेशन भी अच्छा हो जाता है तीन से चार चुहारों को पानी में धोकर इनकी घुटली निकाल ले अब इन्हें गाय के दूद के साथ उबाल ले और इस दूद को सुबर शाम पिये इससे बलड प्रेशर नॉमल हो जाएगा चुहारा कैल्शिम का बहुत ही अच्छा सोर्स है इसे दूद के साथ पीने से हड्डियों का गल्ला और दातों की कमजोरी दूर हो जाती है जिन लोगों की आवाज भारी हो या हकलाते हो या फिर तुतलाते हो उन्हें रोजाना चुहारे को दूद में उबाल कर खाना चाहिए इससे उनकी आवाज साफ हो जाएगी दिन में दो चुहारे खाने से बुड़ापे में यूरीन आने की समस्या से राहत मिलती है यदि आपका बच्चा बार-बार बिस्तर पे यूरीन करता हो तो उसे चुहारे वाला दूद पिलाएं इससे काफी फाइदा मिलेगा जिनहें लकवा मार जाता हो या फिर जिनके सीने में दर्द रहता हो उनके लिए चुहारा एक दवा की तरह काम करता है किड्नी स्टोन और पीट दर्द के मरीजों के लिए चुहारा बहुत फाइदे मन होता है इसलिए रोजाना कम से कम एक से दो चुहारे जरूर खाएं बस एक बात का ध्यान रखें किचुहारे या फिर इसके दूद के सेवन करने के लगबग दो घंटों तक पानी ना पिए